देश के चारों शंकराचार्यों ने बाईस जनवरी को Ayodhya में होने वाले Ram Mandir के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम का बहिष्कार किया था। हालांकि बाद में खबर आई कि इनमें से दो ने इस ऐतिहासिक आयोजन का खुलकर समर्थन कर दिया है। शंकराचार्यों की दलील है कि Ram Mandir अभी पूरी तरह से बनकर तैयार नहीं हुआ, इसलिए इसमें प्राण प्रतिष्ठा नहीं होनी चाहिए। उन्होंने प्रधानमंत्री NARENDRA MODI का इस समारोह का यजमान बनने पर भी आपत्ति जताई। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath से जब इसके बारे में पूछा गया तो उन्होंने दो टूक में जवाब दे दिया। एक मीडिया हाउस को दिए इंटरव्यू में Yogi Adityanath ने कहा, राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ने हर धर्माचार्य, हर आचार्य को प्राण प्रतिष्ठा का आमंत्रण भेजा है। ये अवसर मान या अपमान का नहीं, चाहे मैं रहूं या सामान्य नागरिक या देश के बड़े बड़े धर्माचार्य, कोई भी प्रभु राम से बड़ा नहीं है। हम सब राम पर आश्रित हैं, राम हम पर आश्रित नहीं है। आपको बता दें कि जगतगुरु शंकराचार्य स्वामी निश्चलानंद सरस्वती और शंकराचार्य स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद सरस्वती ने कहा कि वो इस प्राण प्रतिष्ठा समारोह में शामिल होने Ayodhya नहीं जाएंगे। वहीं विहिप के कार्यकारी अध्यक्ष आलोक कुमार ने कहा कि द्वारका और श्रृंगेरी शंकराचार्यों ने प्राण प्रतिष्ठा समारोह का स्वागत किया है। उन्होंने कहा कि पुरी शंकराचार्य भी इस समारोह के पक्ष में हैं। विहिप नेता ने बताया कि उन्होंने कहा है कि वो उचित समय पर रामलला के दर्शन के लिए आएंगे। आलोक कुमार ने कहा, केवल ज्योतिर्पीठ शंकराचार्य ने समारोह के खिलाफ टिप्पणी की है, लेकिन बाकी तीन शंकराचार्यों ने श... लेकिन बाकी तीन शंकराचार्यों ने स्पष्ट कर दिया है कि उनके हवाले से दिए गए बयान भ्रामक थे, क्योंकि वो समारोह के पूर्ण समर्थन में हैं। श्रृंगेरी पीठ के शंकराचार्य स्वामी भारती तीर्थ और द्वारका पीठ के शंकराचार्य स्वामी सदानंद सरस्वती ने कहा कि ये सनातन धर्म के अनुयायियों के लिए खुशी की बात है। द्वारका पीठ द्वारा जारी एक लिखित बयान में कहा गया है कि मीडिया के एक वर्ग में प्रकाशित बयान शंकराचार्य की अनुमति के बिना जारी हुए हैं। इससे पहले एक वीडियो संदेश में जोशीमठ के ज्योतिर्पीठ के शंकराचार्य अविमुक्तेश्वरानंद सरस्वती ने कहा था कि चारों शंकराचार्यों में से कोई भी Ayodhya में समारोह में शामिल नहीं होगा, क्योंकि ये Ram Mandir निर्माण पूरा होने से पहले किया जा रहा है। अविमुक्तेश्वरानंद ने कहा कि ये सुनिश्चित करना धर्माचार्यों का कर्तव्य है कि धार्मिक ग्रंथों का उचित तरीके से पालन किया जाए। PM MODI मंदिर का उद्घाटन करेंगे, वो मूर्ति को छुएंगे, फिर मैं वहां क्या करूंगा? खड़े होकर ताली बजाऊंगा।